कल फाइनली आधिपुरुष का टीजर रिलीज कर दिया गया है जितनी मेरी एक्सपेक्टेशन थी टीजर को लेके वो सब पानी में मिल गई मामला 50-50 का हो रहा है कि कन्फ्यूज कौन है ओडियन्स या फिर मेकर्स ओडियन्स कन्फ्यूज इसलिए है कि इतना बड़ा स्टार प्रभार जो 405 करोड रुपे की मूवी कर रहा है उस मूवी में ऐसा वी एफेक्स मेकर्स इसलिए कन्फ्यूज हैं कि भाई उन्होंने टीजर रिलीज करके कोई गलती तो नहीं कर दी बाई सोशल मीडिया पर बहुत से लोगों के पॉजिटिव और नेगेटिव कमेंट्स दोनों आ रहे हैं जालतर कमेंट्स नेगेटिव हैं वो भी टीजर के वी एफेक्स को लेके बैं आप लोगों को इस वीडियो में दिखाऊंगा कि लोगों की क्या कमेंट्स आये हैं वी एफेक्स को लेके कुछ लोग ये कह रहे हैं कि भाई वी एफेक्स इतना खराब है तो कार्टन मुवी बना देते हैं और बात भी सही है भाई अच्छा भाई आपने पुरानी वाली रामायन तो देखी होगी रामन सागर वाली अब आप एक बात बताओ प्रभू श्री राम के शिक्स पैक एफ्स दिखाने जरूरी है मुवी में कुछ लोग ये सोचते हैं कि आदिपूरुष रामायन की ही कौपी है बट ये उनका सोचना गलत है दूसरी चीज भाई इन लोगों ने वी एफेक्स को तो पानी मिला दिया जो लोग ब्रह्मास के वी एफेक्स को लेके ट्रोल कर रहे थे मैं उन लोगों से एक बात बोलना चाहता हूँ कि भाई जाओ दो दो नारियल और एक एक चदर अयान मुखरजी पे चड़ाओ क्योंकि भाई आदिपूरुष मूवी के मेकर्स ने तो भाई वी एफेक्स पे पानी फिर दिया अच्छा आब एक बात बताओ आप लोगों ने इस मूवी के अंदर जो बंदर दिखाये हैं मतलब वो बंदर एनिमिटिट दिखाने जरूरी थे आप लोग जूनियर आर्टिस्ट को काम नहीं दे सकते थे आपके पैसे बच जाते और लोगों को थोड़ा मज़ा भी आता कि हाँ भाई रियाल्टी तो दिखा रहे हैं कुछ सैफाली खान जिस उड़ते हुए राक्षस के ओपर बैटके आ रहे है उसको देखो पतलब यार कहीं से भी आपको बिल्कुल रियल वाली फिलिंग आरी एस को देखके मुझे तो नहीं आरी भाई हाँ एक चीज की मैं तारिफ करूँगा वो है कृती सैनन की भाई क्या फ्रेश लुक दिया है प्रभास और कृती सैनन की स्टोरी बहुत ही फ्रेश लग रही है आदी पुरुष के टीजर में मुझे एक VFX बहुत अच्छा लगा जिसमें प्रभास दूर कड़े होते है और समुन्दर ते समुन्दर देव निकल रहे होते है वो VFX मेरे को बहुत अच्छा लगा आप लोगों ने इतने सारे एनिमेटिड VFX डाल दिये मुवी के अंदर इससे अच्छा तो अगर आप जूनियर आइडिस को काम देते तो आपके पैसे बच जाते हो भाई ट्रेलर में कोई कमीनी है ट्रेलर बहुत अच्छा है लेकिन VFX की वजए से मार खा गया और ये मैं नहीं कह रहा हूँ ये सब लोग कह रहे हैं हाला कि टीजर बहुत अच्छा लगा है देखने में बट VFX जो होने चाहिए थे जो VFX ओडियन्स एक्सपेक्ट कर रही थी वो VFX उसमें नहीं आए चलो यार जितना बताना था मैंने आपको बता दिया वीडियो अच्छे लगी तो वीडियो को लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बैल को जरू सोन कर लो और अपने भाई को इंस्टागराम को और फोलो कर लेना इंस्टागराम का लिडियो के डिस्क्रिप्शन में है तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स वीडियो में